नमस्कार फ़रीदाबाद, मैं सौरभ भारद्वाज और हम लोग पहुँचे हैं वहीं जहाँ सेक्टर आ, क्या सानिया वर्ल्ड स्ट्रीट में जी पहुँची थी और आज उसी जगह पर खड़ी है अनमोल खरब।
वर्ल्ड स्ट्रीट जहाँ साइना नेहवाल।
फ़रीदाबाद ने इस बच्ची को आ, सेक्टर 16 के ज़ेड पार्क में प्रैक्टिस करते हुए देखा होगा और आप समझें आज वो एशिया में चैंपियन है।
हाँ जी।
राकेश जी हमारे साथ हैं, सिंगल जी, उनसे बात करेंगे, जानेंगे। आज सम्मान समारोह है।
अनमोल खरब हमारी तो बिटिया है, मुझे याद पड़ता है 2014 में खरब साहब 2013, 14, 15 में इसने हमारे साथ जेड पार्क में प्रैक्टिस करना शुरू किया। कच्चा हमारा कोर्ट होता था, इस बेटी ने इतनी लगन और मेहनत के साथ खेला कि आज ये ऑल इंडिया नेशनल चैंपियन है। और जो सबसे बड़ा इंडिया को कभी भी एशिया badminton चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल नहीं मिला था, उसमें तीन क्रूशल मैच अपनी टीम को जितवा करके उस टीम का जिसका नेतृत्व पीवी सिंधु कर रही थी, उसमें हमारी बिटिया ने सबसे बड़ा रोल प्ले किया। तीन मैच इसने जितवाए, अपने से कहीं ऊंची रैंकिंग के खिलाड़ियों को पटका और आज इसने हमारे फ़रीदाबाद और badminton का नाम पूरे हिंदुस्तान में रोशन किया है।
निश्चित रूप से फ़रीदाबाद ये इस शहर के लिए, इस राज्य के लिए और इस देश के लिए गौरव की बात है। बात करेंगे अनमोल से। अनमोल, कैसा लग रहा है, कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है।
हम्म। आमतौर पर ये कहते हैं कि ये जो badminton है, badminton दक्षिण भारत का खेल है, वहीं से ज़्यादा खिलाड़ी निकलते हैं और वहीं उस तरह की एकेडमीज़ हैं जिनमें प्रैक्टिस करके। लेकिन आपको क्या लगता है कि उत्तर भारत में भी इस खेल का प्रचलन बढ़ रहा है?
अभी तो पूरे इंडिया में ही है, क्योंकि नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट चारों जगह ही अकेडमियाँ बहुत अच्छी खुल गई हैं और बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ मिल रही हैं प्लेयर्स को।
आमतौर पर लगता है कि हरियाणा के जो बच्चे हैं वो कुश्ती की तरफ, बॉक्सिंग की तरफ, इन तमाम खेलों में अपनी प्रतिभा दिखाते हैं।
मतलब अब तो सारे गेमों में ही हरियाणा के बच्चे आगे जा रहे हैं।
सारे गेम सारे गेमों में। तो अभी क्या गोल है, निकट भविष्य का गोल क्या है?
अभी इस साल तो top hundred B W F ranking में आना है और वैसे अगर लॉन्ग टर्म गोल है तो तो ट्वेंटी ट्वेंटी एट ओलंपिक्स का ही है।
2028 ओलंपिक्स का मेडल आ, उसके सामने है और आप समझ सकते हैं कि उसका जो लक्ष्य है फ़िलहाल वो चिड़िया की आंख है जिसको भेदने के लिए फ़रीदाबाद की ये अर्जुन तैयार है। फ़रीदाबाद इस शहर ने बहुत सारी प्रतिभाएं, खेल प्रतिभाएं निकाली हैं और उम्मीद करते हैं कि आने वाले समय में जहां हम खड़े हैं ये badminton के लिए ही नहीं और दूसरे खेलों के लिए भी सिंगल जी आप प्रयास करेंगे कि इस शहर से ऐसी प्रतिभाएं निकलें ताकि वो इस शहर का ही नहीं, इस राज्य का, इस देश का नाम दुनिया में रोशन कर सकें।
बिल्कुल बिल्कुल। मुझे तो एक सौरभ भाई बड़ी खुशी की बात है कि आज से छः सात महीने पहले जब हमने ये स्टोर खोला था योनेक्स एक्सक्लूसिव, तो साइना नेहवाल यहाँ पे आप सबके बीच थी।
मैंने कहा आज वहीं खड़ी हैं। जी।
हाँ और यहाँ पे अब हमारे शहर का गौरव अनमोल अनमोल खरब खड़ी है। तो हम तो यही चाहेंगे ये ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीत करके आए और फिर इस शोरूम के आकर के और पूरे देश और पूरे फ़रीदाबाद का नाम रोशन करे।
रोशन करे। जी खरब साहब आपसे भी बात
नहीं, हमारे जो फ़रीदाबाद badminton एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी साहब हैं उनसे बात करो, वो सब कुछ बता दें कि ये तो बच्चे इनके साथ
आ जाएँ सर थोड़ा सा। जी।
नमस्कार जी। मैं बस इतना बताना चाहता हूँ आपको, जो फ़रीदाबाद में एक ट्रेंड चला था स्पोर्ट्स का, badminton का, वो एक इस लेवल पे आ गया है कि अब हम जो हमारे ड्रीम थे, एक्चुअल में जब हमने ये शुरू किया था तो हमारे ड्रीम थे कि कोई बच्चा नेशनल चैंपियन बन जाए, स्टेट चैंपियन बने। ये सारे बच्चे आज स्टेट और नेशनल चैंपियन तो बहुत सारे बन गए। एक और हमारा जब इतने ड्रीम पूरे हो गए तो हमने कहा कोई मतलब इंटरनेशनल मेडल ले आए, तो जस्ट वही पंद्रह दिन पहले बात हुई थी आपस में, तो इसने वो ड्रीम हमारा पूरा कर दिया, तो इसका कोई मुकाबला नहीं है। सबसे पहली चीज़ क्या है, पेरेंट तो हर एक के देते हैं सर साथ, जो बच्चा मेहनत करता है ना, जो 2023 का इसने जो काम करके दिया पूरे इंडिया में, किसी भी लड़की ने या किसी भी प्लेयर ने, चाहे वो साइना है चाहे पीवी सिंधु है, किसी ने नहीं किया। Under 17 national champion, under 19 national champion, senior national champion, north zone champion, ये चार ही इवेंट होते हैं पूरे इंडिया के अंदर जो एक एज ए ऑफिशियली टूर्नामेंट होते हैं बी आई के। तो चारों के चारों इसने जो जीते, under 19 India number one, seniors में टॉप एट में सेवनटीन नंबर वन। तो मैं कह रहा हूँ इसने वो करके दिया जो हमने सपने लिए थे, इस बच्ची ने हमारे सपने पूरे कर दिए। इसने तो अपने करे करे जो किए, लेकिन इसने हमारे और सारे फ़रीदाबाद के सपने पूरे कर दिए। तो इनके लिए।
हमारे और सारे फरीदाबाद के। जी गर्ग साहब आप भी कुछ बोल दें।
मैं ये कहना चाहूँगा कि जब हम ज़ेड पार्क में खेलते थे सेक्टर 16 में, मुझे याद है खरब साहब बेटी को सिखाते थे पूरी मेहनत से, पूरी मेहनत से और बेटी भी पूरे लगन से सीखती थी। तो उस टाइम मुझे इनमें बिल्कुल दंगल के जो है आमिर खान दिखाई देते थे कि जिस तरह से मेहनत कर रहे थे ये, और मुझे विश्वास था कि बेटी एक दिन कुछ करके दिखाएगी और आज उसने करके दिखाया। बहुत बहुत खुशी है।
जी। खरब साहब थोड़ा सा आगे आ जाएँ, बात करेंगे। जी।
जी नमस्कार। अब देखो, मैं अब सारे साथी खड़े, सब अनमोल के साथ खेलने वाले हैं जी, जिन्होंने ज़ेड पार्क में, सपरा जी की एकेडमी में, जहाँ जहाँ मतलब जहाँ जहाँ एकेडमी थी सब में अनमोल ने सीखा और सब न badminton से इसने कोई ना कोई गुर सिखाया।
जी।
एक्चुअली मेरे को तो याद बस एक छोटी सी घटना याद आती है इन सब साथियों के साथ ही। तो हम जब खेलते थे, हमारे पास कोर्ट कम थे, वहाँ पे तीन कोर्ट थे जिसमें बच्चे भी आ जाते थे। तो हमारे को सीनियर्स को जो, जो थे उनको दो कोर्ट मिलते थे और दो कोर्ट में भी हम अठारह बीस, कोई सीए था, कोई इंजीनियर था, कोई डॉक्टर था, कोई वकील था, ये सारे हम खेलते थे वहाँ पे। तो ये जाने लगी, 2015 की बात है ये। तो हम जैसे खेलते तो ये बीच में खड़ी हो जाती थी दोनों कोर्ट के अंदर, कभी उसमें कभी उसमें। अब फैसला कौन ले, तो फिर फैसला ये सिंगला जी कहते कि अभी इसको ऐसा करो, तीसरे कोर्ट में एक बंदा जाओ और इसको खिलाओ, तभी हमारे को खेलने देगी। तो तब हमारे को खेलने देती थी। इसका इतना जुनून था वहाँ पे खेलने का।
बहुत छुटपन से, और आप देख लें पूरा शहर लगभग यहाँ उमड़ आया है। एक बार कैमरा घुमा के दिखा दें।
तमाम लोग पहुँचे हैं और अनमोल को बधाई देने के लिए पहुँचे हैं, उसे शुभकामनाएं देने के लिए पहुँचे हैं, उसके उज्जवल भविष्य की कामना के लिए यहाँ पहुँचे हैं। और एक बार फिर बहुत बहुत बधाई बेटा, बहुत बहुत शुभकामनाएं। जोड़ेंगे फ़रीदाबाद आपको शहर की ऐसी ही और महत्वपूर्ण खबरों के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया।